अमेरिका में जब राहुल गांधी सिखों के बारे में बोल रहे थे तब उनके ठीक सामने बैठे सिख समुदाय से आने वाले शख्स भलिंदर सिंह विरमानी का भी मानना है कि भारत में उनकी धार्मिक आजादी पूरी तरह सुरक्षित है।
मुझे ऐसा कभी भी महसूस नहीं हुआ है। अ, मैंने सारी उम्र भारत में गुजारी है, पंजाब में गुजारी है, दिल्ली में गुजारी है और 24 साल मैंने मीडिया इंडस्ट्री को भी दिए हैं। कहीं ना कहीं मुझे कभी भी नहीं लगा कि मेरी टर्बन को लेके मुझे कहीं सवाल किया गया है या मेरे जो, अ, धार्मिक चिन्ह हैं उनको लेके सवाल किया गया है। यानी कि ये सिर्फ मैं अपने भलिंदर की बात नहीं कर रहा हूँ, ये पूरे सिख जगत की मैं बात कर रहा हूँ और मैं पूरे, अ, हौसले के साथ ये कह सकता हूँ, ये पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ। लेकिन हाँ, कुछ घटनाएं हुई हैं, उनसे हम, अ, मुकर भी नहीं सकते। कुछ एग्जामिनेशन हॉल्स में, अ, जो सिख बच्चे हैं उनके कड़े उतारे गए हैं, लेकिन उस वहां पे क्या माहौल था, क्या सिचुएशन थी, क्या उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स थे या क्या उनको, अ, हिदायत दी गई थी कि बच्चों को वो कड़े उतारें, तो ऐसी कुछ, अ, छिटपुट घटनाएं हुई हैं। अ, उनका संज्ञान लेना भी बहुत जरूरी है, उनसे देखना भी बहुत जरूरी है। पर हाँ, हम पूरे सिख जगत को, अ, नहीं बोल सकते कि सिख जगत जो है, अ, उनको टर्बन बांधने की इजाजत नहीं है, कि वो गुरुद्वारे नहीं जा सकते, इस तरह की आजादी नहीं है, बल्कि ऐसा कहीं भी कुछ भी नहीं है।